मुझा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टेक अनबॉक्सिंग आज की वीडियो बहुत ही जादा धमाकिदार होने वाले क्योंकि आज हमारे पास है वर्ल्ड फर्स्ट फोल्डेबल लाप्टॉप यह है लिनवो की तरफ से जो है लिनवो थिंक पैड एक्स वन फोल्ड एन गैज लाप्टॉप तो सारे ही फोल्ड होते है बट यह जो पर्चेस करना तो अब भी आप इसे पर्चेस भी कर सकते हो तो सारी चीज़े जानेंगे इस पर्टिकुलर लाप्टॉप के बारे में यूज भी मैं कर रहा हूँ इसे पिछले कुछ दिनों से एंड क्या रहा है मेरा पर्सनल एक्स्परेंस शेर करूँगा इसी वीडियो म तो जैसे हम इसे अन्बॉक्स करते है यहाँ पर सबसे पहले वो अक्चुल फोल्डेबल लाप्टॉप आपको देखने मलता है और इनिचे की तरफ यहाँ पर उन्होंने इसका कीबोड भी प्रोवाइड किया है यह Bluetooth कीबोड है और आप देख सकते हो कितने slim form factor में आपको इसका क्विक स्टार्ट गाइड देखने मलता है और इसके साथ प्रोवाइड किया है और इडिशनली यहाँ पर आपको देखने मलता है 65W का पार चाजिंग ब्रिक तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बिल्ड कॉलिटी को लेके तो यहाँ पर आपको completely black color में देखने मलता है और यहाँ पर जो बिल्ड है ना polycarbonate की निकल किया है और externally यहाँ पर उन्होंने leather covering इसमें provide किया है जो बहुती premium quality का leather उन्होंने इसमें use किया है और प्लस यहाँ पर आपको flip stand भी इसका देखने मलता है अंदर की तरफ यहाँ पर red finishing उन्होंने provide किये और जैस जादा slim यह keyboard है और जैसी आप यहाँ पर laptop के उपर इसे place करोगे ना यह magnetically stick हो जाता है and wirelessly charge भी हो जाता है and yes यहाँ पर इस laptop के weight को लेके अगर मैं बात कर रहा हूं तो 950 grams का weight निकल के आता है जो बहुत ही जादा lightweight है ports को लेके अगर मैं बात कर रहा हूं तो यहाँ पर laptop की build जो है ना बहुत ही जादा premium यहाँ पर निकल के आती है and फिर हम बढ़ते इसके display की तरफ तो यहाँ पर उन्होंने 13.3 inch का QXGA2 के display प्रोवाइड के है जो ए completely OLED foldable screen है and guys यह complete screen touch screen आपको देखने मिलेगी and यहाँ पर जो hinge mechanism है ना वो बहुत ही बढ़िया है आप देख सक सकते हो क्योंकि यहाँ पर उन्होंने multi-link torque hinge design प्रोवाइड किया है जिसकी help से यह बहुत ही जादा durable बन जाता है and yes यहाँ पर panel की बात कर रहा हो ना तो OLED panel है जो यहाँ पर आता है 95% DCI P3 color gamut के साथ so wider color gamut है तो बहुती accurate colors and बहुती vivid and bright picture आपको इसमें visible हो जाता है use की scenario की अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हो ना तो आप इसे as a complete tablet use कर सकते हो या फिर आप इस पर magnetically keyboard attach करके एक small laptop की तोर पे भी use कर सकते हो या फिर एक full size screen laptop की तोर पे भी कुछ इस तरीके से use कर सकते हो so guys यहाँ पर जो display ना वो आपको top of the line देखने मिलता है and yes यहाँ पर मैं एक point miss out कर रहा हूँ इस display की brightness हो यहाँ पर आपको 300 nits की brightness देखने मिलते है जो बहुत ही ज्यादा adequate है आपकी day to day usage के लिए so yes guys display बहुत ही शांदर उन्होंने provide किया and अभी हम बढ़ते है इस laptop के सबसे important factor की तरफ जो है इसका processor so यहाँ पर उन्होंने Intel का core i5 hybrid technology processor provide किया जो यहाँ पर आता है 5 core 5 thread के साथ and यहाँ पर आपको 1.4 GHz की base clock frequency 3.0 GHz की max turbo frequency देखने मिलते है and storage को लेकि अगर मैं बात कर रहा न तो 8 GB का LPDDR 4X RAM provide किया जो यहाँ पर आता है 4267 MHz की frequency के साथ and यहाँ पर उन्हेंने 512 GB की M.2 SSD भी इसके अंदर provide की है so guys जो configuration वाला part है वो इतना आपको top of the line देखने नहीं मिलता है तो सबसे पहले यहाँ पर हम करेंगे इसमें gaming test हाला कि यह laptop है ना guys बिल्कुल भी gaming oriented नहीं है मतलब मैं यहाँ पर आपको casual gaming भी इसमें suggest नहीं करूँगा but फिर भी guys यहाँ पर gaming तो बनती है तो सबसे पहले यहाँ पर हमने Valorant game इसमें खेला यहाँ पर हमने as a compact laptop की तोर पर इसमें प्लेस किया था keyboard इसमें attach करके हम लोग खेल रहे थे Valorant game और आप देख सकते हूँ यहाँ पर हमने on an average 40 से लेके 50 fps का frame rate मिल रहा था and यह उपर की तरफ यहाँ पर आप CPU usage, RAM usage, temperatures भी देख सकते हो guys temperatures यहाँ पर 97 degrees तक जा रहे थे so guys जो temperature वाला part है ना बहुत ही जादा जा रहा था 97 degrees Celsius तक जा रहा था so guys इतनी बढ़िया आपको thermal stability इसमें देखने नहीं मिलती है and eventually यह जो particular laptop है ना heat भी हो जाता है but yes यहाँ पर जो Valorant का game था ना बहुत ही smoothly work कर रहा था मेरे हिसाब से and फिर यहाँ पर हमने GTA 5 game इसमें खिला GTA 5 यहाँ पर हमने full 13.3 inch में खिला आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमने इसे place किया था and यहाँ पर तो guys बहुत ही calm frame rate मिल रहा था 15 से लेके 20 fps के बीच में यहाँ पर बहुत ही जादा lag हमें बीच-बीच में महसूस हो रहा था and यहाँ पर ऊपर की तरफ आप thermals भी देख सकते हो CPU usage भी देख सकते हो almost the thermal से 95 degrees के plus है and CPU usage भी यहाँ पर 85% के अबाओ जा रहा था so yes guys जैसे आपने gaming देखना इस particular laptop में इतना बढ़िया तरीके से gaming आप नहीं कर सकते है क्योंकि जैसे मैंने आपको थोड़ी ताइम पहले बता है Intel का Core i5 Hybrid Technology पर बेस प्रसेसर है तो जो Base Clock Frequency यहाँ फिर Max Turbo Frequency ना वो इतनी जादा नहीं है तो guys yes आप gaming के लिए तो for sure इसे purchase नहीं कर सकते और फिर हम बढ़ते है productive application की तरफ तो यहाँ पर हमने Photoshop इसमें test किया Photoshop guys बहुत ही smoothly इसमें work कर रहा था कोई भी lag यहाँ पर हमें महसुस नहीं हुआ colors बहुत ही accurately इस particular OLED panel में आपको visible हो जाते so yes guys आप यहाँ पर for sure Photoshop जैसे software इसमें use कर सकते हो and guys यहाँ पर अगर मैं multitasking के बात कर रहा हो नहीं तो normal use के scenario के बात कर रहा हो जहाँ पर आप multi window इसमें open कर सकते हो simultaneously दो windows भी देख सकते हो and इस particular use के scenario में आपको कोई भी lag as such महसूस नहीं होगा and guys फिर हम बढ़ते है Lenovo pen की तरफ जो यहाँ पर आपको out of the box देखने मिलता है and yes यहाँ पर आप type C से इसे charge कर सकते हो and plus यहाँ पर आपको इसका एक customizable application भी देखने मिलता है जिसकी help से आप इसके जो button से उन्हें customize कर सकते हो या फिर जो इसका touch है ना उसे भी customize कर सकते हो and बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर आप different different use के scenario में इस pen को use कर सकते हो and yes guys उसे के साथ हम बात करेंगे इसमें connectivity की तो यहाँ पर उन्होंने Wi-Fi 6 प्रोवाइड किया faster uploads and faster downloads के लिए उसे के साथ आपको Bluetooth version 5.1 भी देखने मिलता है and उपर की तरफ यहाँ पर उन्होंने 4 mics से इसमें provide किये so guys in particular mic की help से यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से आप meetings होगे या फिर online lectures attend कर सकते हो and guys अभी time आता है इसमें benchmark test करने का तो यहाँ पर सबसे पहले हमने Cinebench R23 की test इसमें की and यहाँ पर हमें 1701 के multi-core score 720 के single-core scores देखने मिल रहे थे and उसी के साथ यहाँ पर हमने Geekbench 5 की भी benchmark test इसमें की and यहाँ पर हमें 813 के single-core score 1719 के multi-core scores देखने मिल रहे थे and फिर यहाँ पर हमने productive application test करने के लिए PC Mark 10 benchmark test भी इसमें perform किया and यहाँ पर हमें काफी decent से 2380 के scores देखने मिल रहे थे and finally यहाँ पर graphic test करने के लिए हमने 3D Marked Fire Strike test भी इसमें perform की and यहाँ पर हमें बहुत ही कम 1135 का score देखने मिल रहा था so जो benchmark scores है ना वो आपको बहुत ही जादा decent में यहाँ पर बोल सकता हो यह particular laptop निकाल के देता है and yes फिरम बढ़ते हैं इसके speakers की तरफ तो यहाँ पर आपको side firing dual speakers दिखने मिलते हैं जो यहाँ पर आते हैं Dolby Atma certification के साथ so यहाँ पर मैं एक sample video प्ले करूँगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी sound quality को so guys यहाँ पर जो sound quality वाला part है ना बहुत ही impressive निकल के आता है मैं बहुत ज़्यदा इंप्रेस्ट था इतनी बढ़िया sound quality आपको यह particular laptop यहाँ पर deliver करता है and guys फिरम बढ़ते हैं इसके battery के तरफ तो battery बहुत ही ज़्यादा crucial role play करती है ऐसे foldable screen वाले laptop में and यहाँ पर उन्होंने 50 watt hours की battery इसके अंदर provide किये जो यहाँ पर आपको typical usage scenario पर जैसे की casual usage अगर आप कर रहे हो ना तो आपको 4 hours तक यह last करेगी and yes यहाँ पर आपको quick charging technology भी देखने मिलते है 65 watts का power charging brick उन्होंने out of the box यहाँ पर provide किया है तो आप quickly इस particular laptop को यहाँ पर charge भी कर सकते हो so guys final conclusion Lenovo ThinkPad X1 fold laptop के बारे में guys बहुत ही amazing यह laptop है foldable screen के साथ आता है मतला मज़ा ही आ जाता है जब भी भी आप इसे use कर रहे हो and yes बात करेंगे इसके pricing की तो पहले यह prototype unit था तो selling के लिए available नहीं था बट अभी आप इसे order कर सकते हो and customize भी कर सकते हो Lenovo website पे जाके and pricing है इसकी 2,48,500 guys मुझे पता है आप pricing सुनके बोल रहे कि यार इतनी बड़िया performance नहीं तो इतनी ज़्यादा pricing की हुए guys यह एक prototype unit था पहले and इसकी जो manufacturing cost रहना वो बहुत ही ज़्यादा होती है and R&D team को भी बहुत ही ज़्यादा expensive होता है इससे customize करना इन इतने compact form factor में इतनी सारी चीज़े fit करना उसके लिए इसकी pricing इतनी ज़्यादा high है and guys premium level product है world's first foldable laptop है तो yes अगर किसी को इसे check out करना है या फिर इसके additional information चाहिए न तो link में नीचे description box में drop कर दूँगा वहाँ पर जाके आप इसे check out कर सकते हो and guys बस यही था आज के video I hope आपको वीडियो पसंद आगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो please इस video को like कीजिए और ऐसी ही tech related unboxing के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दोस्तों और एक important बात पेज मेरे facebook पेज और instagram पेज भी like कीजिए तो दोस्तों मिलते है अगरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद